चलिए इस क्वेश्चन से शुरू करते हैं। क्वेश्चन मैंने लास्ट क्लास में दिया था और ज़रा इस क्वेश्चन से शुरू किया जाए और देखा जाए कितने बच्चे इस क्वेश्चन को कर पाए हैं। ठीक है बच्चों, हम्म, तो आ, इस क्वेश्चन का बड़ा ही मज़ेदार, मैं इस क्वेश्चन पे आता हूँ, ध्यान से सुनिए, बहुत मज़ा आने वाला है इस क्वेश्चन के सोल्यूशन में। तो सोल्यूशन नंबर वन बच्चों, सोल्यूशन नंबर वन, चलिए देखते जाइए। ये है एम जी, ठीक, ये है टेंशन टी, ये है थर्टी सेवन। इसको ले लेते हैं बच्चों टी वन और इसको ले लेते हैं टी टू, ध्यान दीजिएगा, ठीक है, इसको ले लेते हैं टी टू। ये एंगल कितना है थर्टी सेवन। अब ये रेस्ट पर है कि नहीं है? रेस्ट पर है तो नेट फोर्स जीरो होना चाहिए बच्चों। किसी भी दो एक्सेस के अबाउट कंपोनेंट में डिवाइड कर सकते हैं। तो पहले मैं कर रहा हूं एक्सेस चूज कर रहा हूं, ये वाली एक्स एक्सिस, ये वाली वाई एक्सिस, ठीक, ये वाली वाई एक्सिस, और कंपोनेंट में डिवाइड करता हूं। तो टी वन का कंपोनेंट बच्चों इस साइड कितना आएगा बोलो, टी वन कॉस थर्टी सेवन आएगा, ठीक है, plus T two sine thirty seven आएगा कि नहीं आएगा। अच्छा, नीचे की ओर क्या है, एम जी। अच्छा, टी वन का ये वाला कंपोनेंट कितना है बच्चों, टी वन साइन थर्टी सेवन और ये वाला बोलो T two cos thirty seven, ठीक, ये आ गया। अच्छा, ये कैंसिल, ये कैंसिल। अब हम जरा लिखने जा रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। T one sine thirty seven की वैल्यू बोलिए three by five, T one cos thirty seven की, T two cos thirty seven की वैल्यू बच्चों क्या होती है फोर बाई फाइव, फाइव से फाइव कैंसिल हुआ और ये आ गया three T one equals to four T two, equation number one, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर टू, वर्टिकल डायरेक्शन में देखिए force, T one cos thirty seven, cos thirty seven की वैल्यू क्या होती है बच्चों, ये होती है four by five plus T two plus T two sine thirty seven, T two sine thirty seven की वैल्यू क्या होगी, sine thirty seven is three by five equals to M G, ठीक है बच्चों। अब यहां से मैं लिख सकता हूं four T one plus three T two, और टी टू की वैल्यू क्या लिख सकता हूं, three T one upon four, ये बराबर फाइव एम जी के, ठीक। यहां से वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, सोलह और नौ कितना हुआ, twenty five T one equals to twenty M G. तो टी वन की वैल्यू यहां से आ रही है, कितनी आ रही है जरा बताना तो सही, ये आ रही है फोर एम जी बाई फाइव, ठीक। और टी टू की वैल्यू वहां से अगर यहां पर टी टू की वैल्यू निकालनी हो तो कितनी आ जाएगी बच्चों, three by four times of this, that is.
Three M G by five. Clear? तो देखिए क्या है, ये है मेथड नंबर वन। अगर आप ध्यान दें तो ये क्या है, मेथड नंबर वन। अब हम लोग देखने जा रहे हैं मेथड नंबर टू, जिसकी डिमांड कई बच्चे कर चुके हैं और वो समझ भी गए हैं कि आ हा हा सर जो है अभी क्या करेंगे, तो वो बड़ी अच्छी डिमांड है, ठीक है। मेथड टू देखिएगा बहुत ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है मेथड टू आप सबके लिए। क्या है मेथड टू, जरा ध्यान दीजिएगा। मेथड टू है, हम्म, समझ गया भैया, समझ गया, आप लोग होशियार हो, ये समझ गया, शाबाश बच्चों, बहुत दिल खुश कर दिया तुम लोगों ने। तो यहाँ पर टी वन बता रहा है वर्ट इस डायरेक्शन से, वर्टिकल से थर्टी सेवन डिग्री एंगल, ठीक है, और ये बना रहा है हॉरिजॉन्टल से थर्टी सेवन डिग्री एंगल, यही तो है टी टू, ये हॉरिजॉन्टल से थर्टी सेवन बना रहा है, ठीक। अब जरा ध्यान से देखो, ये एंगल नाइन्टी डिग्री है कि नहीं है, ये एंगल नाइन्टी डिग्री है कि नहीं है? <laughs> तो अगर ये नाइन्टी डिग्री है नालायकों, तो इतना इतना बड़ा मेथड लगाने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों ने उस मेथड से किया है उन लोग को ये बात बोल रहा हूँ कि जो फोर्स नाइन परपेंडिकुलर हैं ऑलरेडी, जो फोर्स ऑलरेडी परपेंडिकुलर हैं, तो हमेशा हमें एक्सेस उन्हीं के अलॉन्ग चूज़ करनी चाहिए। और इससे आपको रियलाइज़ होगा कि एक्सेस चूज़ करने का क्या सिग्निफिकेंस है। ध्यान से सुनिए, मैंने इसको एक्स एक्सेस और इसको वाई एक्सेस चूज़ किया। क्या टी वन और टी टू के कंपोनेंट करने की ज़रूरत है? नहीं ज़रूरत है, नहीं ज़रूरत है। तो किसके कंपोनेंट करने की ज़रूरत है? M G. M G axis के लॉन्ग नहीं है, तो एम जी का ये वाला कंपोनेंट कितना आएगा? M G cos thirty seven. M G cos thirty seven की वैल्यू बोलो फोर एम जी बाई फाइव। चलिए एम जी का ये वाला कंपोनेंट बोलिए, M G sine thirty seven, three M G by five, ये कंपोनेंट गया ख़त्म। टी वन की वैल्यू इस डायरेक्शन में इक्वेशन लिखिए, क्या कोई एक्सेलरेशन है? सीधा आ जाएगा T one four M G by five और T two three M G by five. मैं, मैं ये एग्जाम्पल इसलिए लेता हूँ और दोनों मेथड से इसलिए सॉल्व करता हूँ ये दिखाने के लिए कि what is the significance of choosing axis. Axis choose करने का क्या सिग्निफिकेंस है। कई लोग सोचते हैं एक्सेस चूज करने में क्या सिग्निफिकेंस है, किसी को भी एक्सेस चूज कर लो। समझ में आया बेटा? तो एक्सेस चूज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर दो फोर्सेस थे, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में थे, ठीक है। जब हमें ये बात दिख रही थी तो हमें एक्सेस यही चूज करनी चाहिए थी, क्योंकि एक, एक ही फोर्स के दो कंपोनेंट करने पड़ेंगे। तो हमने क्या किया, अगले वाले पार्ट में ये इन्हीं को एक्सेस चूज कर लिया, खट से आंसर आ गए। जो मैंने लास्ट क्लास में आपसे ये क्वेश्चन पूछा है, मेरे हिसाब से मैं अपनी बात को समझा पाया हूं बच्चों, ठीक है। होमवर्क क्वेश्चन में लामीज थ्योरम भी यूज कर सकते हैं। संतोष प्रसाद ने बोला है क्या होमवर्क क्वेश्चन में लामीज थ्योरम भी यूज कर सकते हैं? बच्चों एक बात का ध्यान रखो सभी लोग, लामीज थ्योरम गलत पढ़ी है आपने। लामीज थ्योरम ये नहीं होती है कि टी वन अपॉन साइन, इसे बोलते हैं, जो बच्चा बोल रहा है संतोष, उसकी बात भी सभी लोग सुन लो बेटा। लामीज थ्योरम ये नहीं होती, मैं बता देता हूँ। ये टी वन ये T2 और ये रहा mg। Triangle rule of vector addition को लोग लामीज थ्योरम कहते हैं। लामीज थ्योरम क्या होती है मैं बताऊंगा, आप निश्चिंत रहिएगा। मेथड नंबर थ्री आप सभी लोग सुन लीजिए, संतोष के चक्कर में मेथड नंबर थ्री भी आ गया है आपके सामने मार्केट में। तो ये बताइए आपको, आपने polygon rule of vector addition पढ़ा था? अगर एक वेक्टर ये है, दूसरा वेक्टर ये है, तीसरा वेक्टर ये है, तो ये रिजल्टेंट होगा, सभी लोगों ने पढ़ा है। अच्छा अब ये बताइए, तीन वेक्टर का रिजल्टेंट जीरो है, तीन वेक्टर का रिजल्टेंट जीरो है, तो गारंटी है ना भाई इन तीनों का समेशन एक क्लोज ट्रायंगल बनाएगा ताकि रिजल्टेंट कुछ बचे ही ना, बचाएगा बन, बनाएगा ही नहीं बनाएगा, ठीक है। तो ये T1 और ये T2 और ये mg, इन तीनों का रिजल्टेंट जीरो आना चाहिए क्योंकि sigma F equals to M A में फोर्स का at summation, vector summation M A के बराबर होता है। बॉडी रेस्ट पर है तो एम ए की वैल्यू जीरो है, तो तीनों फोर्स का समेशन जीरो आना चाहिए बच्चों, ठीक है। तो T1 बनाया, ध्यान से देखिए, T2 बनाया, ध्यान से देखिए, परपेंडिकुलर है, है, और फिर मैंने mg बनाया। mg ऐसा बनाया कि जहां से T1 start हुआ है वहां खत्म हो जाना चाहिए ताकि रिजल्टेंट जीरो आए। क्लियर? अच्छा ये एंगल देखिए 37 है तो ये 37 लिखा, लीजिए ये क्वेश्चन खत्म। इस क्वेश्चन में ये बन गया परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर की लेंथ कितनी होती है आपको पता है, हाइपोटेनस टाइम साइन 37, ये लीजिए ये भी आंसर आ गया। और T1 है बेस, बेस की वैल्यू क्या होती है, हाइपोटेनस टाइम्स कॉस 37, तो ये आ गया तो method number three. This is method number three जिसको लोग लामीज थ्योरम कहते हैं। ये लामीज थ्योरम नहीं है, मैं आपको पढ़ाऊंगा लामीज थ्योरम, लेकिन अभी नहीं। Lami's, Lami's theorem is made for rigid body equilibrium. Lami's theorem इस चीज के लिए होती नहीं है। ये सिंपल ट्रायंगल रूल है, simple polygon rule of vector addition है या triangle rule of vector addition है। ध्यान रखिएगा, हम काफी बार बेवकूफ बनते रहते हैं, पूरे बहुत सारे ऑथर्स इसको लामीज थ्योरम लिख देते हैं, बकवास है, लामीज थ्योरम नहीं है। फिर से बोल रहा हूँ, लोग साइन रूल लगाने को लामीज थ्योरम समझते हैं जो कि नहीं होता, वापस बोल रहा हूँ। खैर हम आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछने जा रहा हूं, या क्यों कहें कि क्वेश्चन ना पूछ करके मैं आपको अब बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा क्या बताने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिए। मैं अब आपको अब बताने जा रहा हूं कि आखिरकार एक टर्म आता है एटवुड मशीन। ये क्या होता है एटवुड मशीन, जरा ध्यान से सुनिएगा। एटवुड मशीन एक आइडियल पुली होती है, में आइडियल पुली होती है तो उसके लिए पहले हम आइडियल पुली के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद फिर हम एटवुड मशीन के बारे में जानेंगे। What is ideal pulley? इसका मतलब बी एम शर्मा में गलत दिया हुआ है लामीज थ्योरम। जी बिल्कुल सही बात है, मैं पहले भी बता चुका हूं। तो आइडियल पुली और भी और भी चीज़ें बेटा गलत दी हैं संतोष बाबू, आपको धीरे धीरे पता चलेगा कितनी सारी चीज़ें गलत दी हुई हैं। फिलहाल मैं आगे बढ़ता हूँ। आइडियल पुली क्या होती है, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले तो पुली देखने में कैसी होती है, पुली देखने में देखना जरा ध्यान से कैसी होती है, मैं बनाता हूं।
एक डिस्क टाइप की दिखती है, ठीक है, और साइड से देखने पर <coughs> इसमें होल होता है, ये एक्सेल होती है, ये किसी चीज पर फिक्स होती है, ये दीवार से टंगा होता है, ठीक है, यहाँ पर धागा होता है या रोप होती है, जो रोप इससे पास होती है एक साइड और पीछे से रोप जाती है वो दूसरी साइड, ठीक। ये जो आपके सामने दिख रहा है ये है पुली, ठीक, इसी को पुली कहते हैं। अब हम लोग आइडियल पुली पढ़ने जा रहे हैं। आइडियल पुली की खा, क्या खास बात होती है? आइडियल स्ट्रिंग तो पढ़ ही चुके हैं, तो आइडियल पुली की खास बात लिख लीजिए। Massless, massless, frictionless, massless and frictionless pulley is called ideal pulley, ठीक है, ठीक भाई, ठीक। आगे बढ़ते हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा। अब इस आइडियल पुली के बारे में अगर मैं बात करता हूं आपसे और मैं कहता हूं कि भैया ये इस आइडियल पुली का क्या यूज है सर, आप आइडियल पुली में ऐसी क्या बात कह रहे हैं कि मासलेस एंड फ्रिक्शनलेस है, इसका मतलब ध्यान से सुनिएगा। रोप जो आपको दिख रही है, ये रोप, इसको मैं रोप बोल रहा हूं, rope slides on the pulley, slide करती है, घुमाती नहीं पुली को, slides on the pulley smoothly, frictionlessly, ठीक, ये रोप ऐसे ऐसे उस पर स्लाइड करती है, ठीक। लेकिन इसका जो बार बार व्यू बनाया जाता है वो ये वाला व्यू नहीं बन, ये वाला व्यू बनाया जाता है, ठीक है। पर सर पुली के अपर पार्ट में तो फ्रिक्शन होना चाहिए। अभिषेक तिवारी ने कहा है सर यहाँ पर फ्रिक्शन होना चाहिए। नहीं बेटा, ये पुली फिक्स है बच्चा, ये पुली फिक्स है, घूम नहीं रही है, और इस पर जो रोप है ना वो स्लाइड कर रही है, ऐसे स्लाइड कर रही है <laughs> ये फिक्स है। और अगर घूम भी रही होती तो चूंकि ये मासलेस है इसलिए इसको घुमाने के लिए फ्रिक्शन की जरूरत नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ें बच्चों। अच्छा, अब साइड से कैसे दिखाया जाता है मैं डायग्राम बना के दिखाता हूं, ठीक है। तो मैं दिखाने जा रहा हूं आपको एटवुड मशीन, क्या डायग्राम होता है ध्यान से सुनिएगा। रोप तो गिर जाएगी तुरंत, अरे वाह, शौर्य ने कहा है सर रोप तो गिर जाएगी तुरंत, बिल्कुल सही कह रहे हो शौर्य, बिल्कुल सही कह रहे हो। तो इसका मतलब ये बात है ना, रोप क्यों गिरेगी बेटा, ये आप अपनी फील से बोल रहे हो ना शौर्य, रोप गिर जाएगी, फील से आंसर नहीं आएगा। कारण बताता हूं, याद करो बच्चा, रोप हमने मासलेस, हमने rope ideal pulley, ideal rope भी लिखवाई है मैंने क्लास में, मासलेस होती है, तो जब अगर ये मासलेस है तो नीचे जाएगी नहीं, तो स्लाइड नहीं करेगी, ठीक है, और कर भी सकती है अगर इसका मास हुआ तो, ठीक। आपने बिल्कुल सही कहा है, गिर जाएगी नीचे। तो आपसे क्वेश्चन पूछने वाले कैसा क्वेश्चन पूछते हैं, जरा ध्यान से सुनिएगा। आपसे क्वेश्चन पूछने वाले कहते हैं साइड से देख करके डायग्राम बनाते हैं, तो ये सिर्फ एक दिखेगा साइड से देखने पर, यहां से देखने पर ये सिर्फ ये वाली एक लाइन दिखेगी, एक के पीछे एक आ जाएगी, छुप जाएगी ना भाई, ठीक, तो इसलिए एक दिखेगी सिर्फ। और ये होगी पुली सर्कुलर आपको दिखी, ठीक है, यहां से यहां से ये रोप गई, अब रोप में बंधे हुए हैं ब्लॉक, एक है M1, एक है M2, ठीक। ये मशीन कहलाती है एटवुड मशीन, जो कि काफी घटिया है, मशीन कहने के नाम पर कलंक है, इसको मशीन नहीं कहा जाना चाहिए, इस बात से मैं सहमत हूं, लेकिन अब कहा जाता है तो कहा जाता है, ठीक। तो मान लीजिए कि M1 is greater than M2, तो अब एक काम करिए, मान लीजिए कि स्ट्रिंग में टेंशन T है, स्ट्रिंग में टेंशन T है, तो दोनों साइड T होगी कि क्यों होगी, क्योंकि याद दिलाइए कि मैं याद दिलाता हूं, मैंने आपको पढ़ाया है, अगर आप नोट्स रिवाइज करके नहीं आते हैं तो फिर आप भूल सकते हैं। और वो ये कि किसी भी मासलेस स्ट्रिंग में टेंशन यूनिफॉर्म रहता है जब तक कोई टेंजेंशियल फोर्स ना लगे। क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्शन नहीं है बच्चों, तो कोई टेंजेंशियल फोर्स नहीं लग सकता है, इसलिए टेंशन हर जगह सेम रहेगा। क्लियर है बच्चा पार्टी? ठीक है। अब m1 greater than m2 है तो m1 इधर जा रहा है, m2 इधर जा रहा है, ऐसा मैंने फील से मान लिया, गलत होगा तो निगेटिव आ जाएगा, चिंता मत करो, ठीक। आपको क्या करना है, आपको m1 का एफबीडी बनाना है, ये मानते हुए कि एक्सेलरेशन a है। क्या मानते हुए? एक्सेलरेशन a और टेंशन t मानते हुए आप m1 का एफबीडी बनाइए, इक्वेशन लिखिए, m2 का एफबीडी बनाइए, इक्वेशन लिखिए, और फटाफट a और t की वैल्यू निकालिए उन इक्वेशन को सॉल्व करके। आपके पास दो मिनट हैं, देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं। थोड़ा बेसिक बेसिक पढ़ाऊंगा, जिनको थोड़ा ज्यादा आता है थोड़ा सा पेशेंस रखें, उनको भी कुछ ऐसी बातें पता चलेंगी जो उन्होंने पहले कभी नहीं जानी होंगी, विश्वास मानिए। लेकिन उनको थोड़ी कम, अभी कम पता चलेंगी, आगे चल करके मैक्सिमम बातें उन्हें ऐसी ही पता चलेंगी। पुली और एक्सेल के बीच की सरफेस फ्रिक्शनलेस है या फिर सर पुली और रोप के बीच की, तो पुली और रोप के बीच की सरफेस फ्रिक्शनलेस है तो ऑटोमेटिकली एक्सेल के बीच में फ्रिक्शन मायने नहीं रखेगा बेटा। मंजीत सर मैं इसलिए पूछ रहा था क्योंकि Unacademy पर मैं JEE के लिए कोर्स लेना चाहता हूं, पर Olympiad भी करना है, तो Olympiad का कोर्स ना लूं, वाईटी से हो जाएगा? हो जाएगा मंजीत सर, मैं इसीलिए पूछ रहा था क्योंकि, ठीक है। हम्म इक्वेशन लिखें, इक्वेशन लिखते हैं, ठीक। तो इक्वेशन आती है m one g minus T equals to m one A. इसका एफबीडी बनाते हैं, कैसे बनाया जाए गुरुजी? देखिए भाई, इन्वायरमेंट, सराउंडिंग, फलाना ढिकाना, बहुत सारी बातें करी थी। एम वन जी नीचे, टेंशन ऊपर, एक्सेलरेशन नीचे। इक्वेशन क्या लिखें? M one G minus T equals to M one A. ठीक, दूसरा एफ बी डी बोलिए क्या है? एम टू जी का। एम टू जी का एफ बी डी कैसा बनेगा? नीचे की ओर ग्रेविटेशनल फोर्स, दो सराउंडिंग है इसलिए दो ही फोर्स आएंगे, एक्सेलरेशन ऊपर की ओर, तो इस डायरेक्शन को पॉजिटिव माना। इक्वेशन लिखी T minus M two G equals to M two A. इन दो इक्वेशन को सॉल्व करना है बच्चों, टी निकालना है, ए निकालना है। एक तो देखते ही समझ में आ रहा है, बहुत आसान तरीका, क्या दोनों इक्वेशन को ऐड कर दीजिए, एक में आ रहा है माइनस, एक में आ रहा है प्लस, देख लीजिए एक में है माइनस टी, एक में है प्लस टी, ये हो गया कैंसिल। तो इक्वेशन बची, दोनों को ऐड किया, ध्यान रखिएगा, M one G minus M two G equals to M one plus M two A. तो यहां से बच्चा एक्सेलरेशन की वैल्यू आती है M one minus M two upon M one plus M two. क्या किस डायरेक्शन में? एम वन नीचे की ओर जा रहा है ये मानते हुए, M one is moving in downward direction ये मानते हुए, ठीक। ये मानते हुए सर आप क्यों बोल रहे हैं? क्यों इसलिए बोल रहा हूं कि मान लीजिए एम वन जो है वो छोटा हो, तो मैंने एजम्पशन लिया M one greater than M two. अगर मैंने M one greater than M two लिया, एजम्पशन लिया है तो मुझे ये बोलना पड़ेगा, एजम्पशन मैंने लिया है, क्वेश्चन पूछने वाले ने दिया तो मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर ये एजम्पशन मैंने लिया है तो मुझे ये बोलना पड़ेगा। कारण सुनना, because if M one is less than M two this acceleration will automatically come negative, और अगर ये ऑटोमेटिकली निगेटिव आया इसका मतलब जो मैंने माना है उसका उल्टा होगा। Sir if pulley was not ideal then what will be the difference from ideal case? बिल्कुल बच्चा सही डाउट पूछा है तुमने। अगर पुली आइडियल नहीं होगी तो ये पुली घूमेगी, और पुली घूमेगी तो फ्रिक्शन फोर्स के कारण घूमेगी, फ्रिक्शन फोर्स के कारण घूमेगी तो T1 और T2 different होंगे, और T1 और T2 different होंगे तो उनमें रिलेशनशिप निकालने के लिए हमें और मेहनत करनी पड़ेगी, और उसके लिए चैप्टर पढ़ने पढ़ना पड़ेगा रोटेशनल डायनामिक्स, रोटेशनल मैकेनिक्स, जो आपका फाइनल टॉपिक है मैकेनिक्स का। अच्छा डाउट है, शाबाश, बहुत बढ़िया। ये है एक्सेलरेशन की value. Sir this series for student who preparing for NSEP next year, right sir? Yes बेटा, बिल्कुल सही बात है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं बच्चों, जरा एक्सेलरेशन की वैल्यू को, एक्सेलरेशन की वैल्यू को यहाँ पर पुट कर दीजिए और टेंशन की वैल्यू को निकाल लीजिए। फटाफट जल्दी से ये काम करिए, दो मिनट दे रहा हूं सभी को। ये है एक्सेलरेशन की वैल्यू आपके सामने, इस वैल्यू को पुट करिए और जल्दी से आंसर निकालिए। तो मैं ही पुट कर देता हूँ यार, मुझे लगा कि आप काफ़ी आलसी हैं, ऐसा नहीं लगना चाहिए था, लेकिन कोई बात नहीं। M one G minus T equals to M one A, और ए की वैल्यू है M one minus M two upon M one plus M two G. ठीक, T equals to M one G common लिया, इसको इस इक्वेशन को उधर लाए, टी को उधर ले गए, तो ये आया M one minus M two upon नहीं, ये आया one minus one minus M one minus M two upon M one plus M two. बच्चे डरे नहीं इस कैलकुलेशन को देख करके, घर में बैठ के करें, उनसे हो जाएगा। ये इधर लाया हूँ, ये इधर लाया हूँ, फिर एम वन जी को कॉमन ले लिया है, घबराएँ नहीं, यही आएगा, निश्चिंत रहें। तो T equals to M one G M one plus M two minus M one plus M two divided by M one plus M two. M M one और एम वन हो गया कैंसिल, टेंशन की वैल्यू आ गई twice of M one M two upon M one plus M two into G. आ रही है बच्चों? ठीक है। मेरी मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से, रिक्वेस्ट है, इस रिक्वेस्ट को मानिएगा प्लीज़, है ना? रिक्वेस्ट को मानेंगे आप मेरी? मानेंगे रिक्वेस्ट को? मेरी रिक्वेस्ट है कि आप ये दोनों फॉर्मूले हर हाल में याद रखेंगे, चाहे कुछ हो जाए, M one minus Atwood machine के। और मैं आपको बताऊंगा कि आखिरकार मैंने ऐसा क्यों किया था, ये भी मैं आपको बताऊंगा, निश्चिंत रहिएगा, ठीक है। तो ये फॉर्मूले आपको याद रहने चाहिए, टेंशन का फॉर्मूला भी याद रहना चाहिए बच्चों, और एक्सेलरेशन का भी फॉर्मूला याद रहना चाहिए। क्लियर है जी, समझ में आया? चलिए एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूं, ये आपको पूरा सॉल्व करना होगा और फिर मुझे आंसर बताइएगा, ठीक है। चलिए, तो क्वेश्चन है बच्चों ये, मैं क्वेश्चन नए पेज पे बनाता हूँ ताकि बताने में मुझे ही ईजी रहे। तो क्वेश्चन है बच्चा पार्टी ये कि ये है एक आ, पुली, ये एटवुड मशीन तो नहीं है, ये एक पुली है, यहाँ पर एम वन मास का एक ब्लॉक है ये, और यहाँ से एम टू हैंग हो रहा है, यहाँ से एम टू हैंग हो रहा है। आपसे पूछा गया again find tension in the string, in the string and acceleration of both blocks. फटाफट बताइए। And also uh, find and also find force applied by support of table on pulley. चलिए ये एक और ऐड कर दिया, लोग कहेंगे सर ये तो हो नहीं रहा था, ऐड और कर दिया आपने गुरुजी हैं।
तो देखते जाएं। सबसे पहले बच्चों हम एम वन और एम टू का अलग से फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे, ठीक है। तो सोल्यूशन देखते हैं क्या है। M one N normal tension, ठीक है, और इक्वेशन क्या लिखेंगे यहाँ पर, और कोई फोर्स से चेक करो, एम वन जी है। अच्छा, इस डायरेक्शन में अगर इसका एक्सेलेरेशन ए है बच्चों तो इसका भी ए होगा इस डायरेक्शन में, होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो एम वन की सराउंडिंग देखो, चेक करो, एक दो तीन, तो तीन फोर्स लगेंगे, तीनों फोर्स लगा दिए मैंने, ठीक है। तीनों फोर्स आपके सामने हैं, कौन कौन से, एन, एम जी और टेंशन, लेकिन जा रहा है इस साइड, तो इक्वेशन क्या लिखेंगे इसकी, T equals to M one A, ये आ गई इक्वेशन, ठीक। दूसरी इक्वेशन देखो जरा गुरुजी, दूसरी इक्वेशन है M two, M two, M two, M two, M two, M two है एम टू जी और ऊपर की ओर है टी। देख लीजिए टी सेम क्यों होगा बच्चा, टी सेम इसलिए होगा क्योंकि मासलेस स्ट्रिंग में टेंशन हमेशा सेम होता है, ठीक है। अगर कोई टेंजेंशियल फोर्स नहीं लग रहा है, इसका एक्सेलेरेशन डाउनवर्ड है बच्चा, तो इक्वेशन जल्दी से बोलो क्या लिखेंगे, M two G minus T equals to M two A, ठीक है। और ये दूसरी इक्वेशन क्या है, T equals to M one A, दोनों को जोड़ दीजिए या फिर आप टी की वैल्यू रख दीजिए जो आपका मन करे। एम टू जी की, अरे भैया प्रीत बंसल समझ गए बे, इतने बार लिखोगे। हार्दिक शर्मा कह रहे हैं दो मिनट रुक जाइए भाई, अरे अब तो, अब तो बात आगे निकल गई है Hardik Sharma ji. M one plus M two A, तो यहाँ से ए की वैल्यू बच्चा पार्टी आती है M two G upon M one plus M two, M two G upon M one plus M two, ये आ गई। सर आप विनती है कि आप जे एडवांस 2024 के लिए प्लस कोर्स लॉन्च कीजिए। 2024 कब पड़ेगा बे? हाँ तो कर दिया ना प्लस कोर्स लॉन्च, 2024 के लिए ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है, ठीक है, चेक करो है एक कोर्स। रू कुमार गोपे, यस। अब यस का मतलब क्या है यार? <laughs> यस का मतलब क्या है रू कुमार गोपे? चलिए टेंशन की वैल्यू निकालो भैया, टेंशन मत दो मेरे को, टेंशन की वैल्यू निकालो। क्या करें गुरुजी, अरे ए की वैल्यू रख दीजिए ना यार, यहाँ पर क्या करते हैं, टेंशन की वैल्यू तो सीधा लपालप आ चुकी है, तो सीधा बस वैल्यू तो डालनी है ए की उठा करके यहाँ पर, ठीक है। तो टेंशन की वैल्यू बच्चा पार्टी आ रही है M one M two upon M one plus M two into बोलिए जी, हो गया काम तमाम। अच्छा अब दूसरा क्वेश्चन पूछा है आपने वाइट कलर के पेन से, and also find force applied by support of table of pulley. ये किसी ने नहीं बताया। 2025 का है अर्ली स्टार्ट का 2025 के लिए। हाँ सर वो 2025 का है शायद। अच्छा वो 2025 का है, ओहो ये तो मुझे पता ही नहीं है। देखता हूँ यार, मुझे तो याद नहीं है यार 2025 का है कि 2024 का है। हम्म, ओके, ये लीजिए, कह रहे हैं फिर हमारे बच्चों को भी आप ही पढ़ाना प्लीज। धत पागल, अरे वाह अरविंद आ रहा हो, बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों, बहुत अच्छी बात बताई तुम लोगों ने, सही आंसर निकाला यार। प्रदीप घोष कह रहे हैं 2025 का है, ओके ठीक है। आपको 2024 का बैच चाहिए क्या? 2024 के लिए बैच चाहिए, मैं करता हूँ, मैं बताता हूँ आपको। 2024 के लिए ऑफलाइन बैच मैं स्टार्ट करूँगा बेटा, 2024 के लिए ऑफलाइन बैच स्टार्ट कर रहा हूँ फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी से, 2024 के लिए। हाँ 2023 अगले साल 2024, हाँ ठीक है ना, इलेवेंथ वालों के लिए, बिल्कुल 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 कर रहा हूँ ना, बोल तो दिया यार, और कैसे बोलूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़े बच्चों, ठीक। ए बराबर एम टू जी, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ। Force of support on pulley, force of support, support on pulley, ये देखने का तरीका सुनिए जरा सभी लोग, क्या तरीका होता है। तरीका ये होता है बच्चों कि ये है पुली का सपोर्ट जो टेबल दे रहा था, ये ऐसा टेबल था, ये सपोर्ट था। सभी लोग ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एफ बी डी ऑफ पुली बोलता हूँ मैं इसको, एफ बी डी ऑफ पुली, ठीक। अब सिस्टम पता है मैंने क्या लिया, सिस्टम मैंने लिया है, सिस्टम मैंने लिया है pulley plus string on the pulley, string on the pulley. तो इससे क्या हुआ गुरुजी, देखो क्या हुआ, ये सिस्टम में शामिल है, ये इतना, ये सिस्टम है मेरा, ये, ये सिस्टम, ठीक। इस सिस्टम पर क्या क्या फोर्स लग रहा है, पुली मासलेस है, सिस्टम में शामिल कर सकते हैं, मासलेस चाहे चल रहा हो चाहे ना चल रहा हो शामिल कर सकते हैं, रीजन बाद में बताऊंगा। देखो जरा ध्यान से, इस पर फोर्स लग रहा है टी, इस पर फोर्स लग रहा है टी, लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ठीक है। तो ये भाई साहब ऐसा क्या करें ताकि पुली रेस्ट पर रहे या पुली का एक्सेलेरेशन जीरो, क्योंकि पुली का एक्सेलेरेशन तो जीरो ही तो कंफर्म है, तो पुली पर नेट फोर्स क्या होना चाहिए बच्चों, जीरो। इसका मतलब मैं क्या कह सकता हूँ क्या कि याले फोर्स और याले फोर्स का जो रिजल्टेंट फोर्स होगा वही तो ये सपोर्ट अपोजिट डायरेक्शन में लगाएगा, तभी तो पुली रेस्ट पे रह पाएगी। रिपीट करता हूँ, पुली पर लगने वाले फोर्स कौन कौन है, कौन कौन फोर्स लगा रहा है, किस पर, कि पुली प्लस थ्रेड पर, पुली प्लस थ्रेड पर मिला करके, ठीक है। इस सिस्टम पर कौन कौन लगा रहा है बच्चों, इस पर फोर्स लगा रहा है ये वाला टेंशन, इस पर फोर्स लगा रहा है ये वाला टेंशन, और इस पर लगा रहा है सपोर्ट। तीनों का समेशन क्या होना चाहिए, जीरो। तो क्या मैं कह सकता हूँ force by support plus T one vector, इसको ऐसे लिखता हूँ, force by support plus T one vector, T one vector और T two vector. Sir T one T two क्यों लिख रहे हैं, टी क्यों लिख रहे हैं, वेक्टर है ना, इसलिए अलग अलग होंगे क्योंकि डायरेक्शन दोनों का अलग अलग है ना, इसलिए टी वन टी टू से रिप्रेजेंट किया है। क्या मैं कह सकता हूँ सपोर्ट का force minus T one plus T two होगा, और ये हमेशा ही करना है, कभी भी सपोर्ट का फोर्स पूछा जाए इसका मतलब है कि टेंशन, बाकी के फोर्सेस का वेक्टर समेशन निकाल लीजिए, उसका अपोजिट। तो जैसे यहाँ की अगर मैं बात करूँ, ध्यान से सुनिएगा, ये है टी बच्चों और ये है टी, इन दोनों का रिजल्टेंट कितना आया, रूट टू टी आया कि नहीं आया, ठीक है। तो सपोर्ट पता है किस साइड लगेगा, अपोजिट डायरेक्शन में। ये है सपोर्ट की वैल्यू रूट टू टी और ये है डायरेक्शन, तो आंसर हो गया रूट टू टी। और हमें टी की वैल्यू पता है, टी की वैल्यू कितनी थी भैया, टी की वैल्यू थी हमारी M one M two G, M one M two G upon M one plus M two, ये आंसर है। Pulley plus thread has mass of zero also, बिल्कुल बेटा इसीलिए ले पाए हैं, ठीक है ना, हमेशा ऐसा कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा, ये काम किया जा सकता है। क्लियर है बच्चों, समझ में आया क्या? Force of support on pulley क्या करना है, पुली पर लगने वाले बाकी के फोर्स देखने हैं, सपोर्ट वाला फोर्स जो है सबको बैलेंस कर रहा होगा तभी जीरो हो पाएगा, ठीक है, वरना वो जीरो नहीं हो पाएगा। Is that clear to everyone? ठीक है साहब, चलिए अच्छा एक और क्वेश्चन इस बात पे पूछ ही लेता हूँ, ठीक है, देखते हैं कितने लोगों को क्लियर है, ध्यान दीजिए जरा। अभी एटवुड मशीन देखी थी आप सभी ने, देखी थी ना, एटवुड मशीन देखी थी, अच्छा ठीक है। तो force of force applied by support on pulley in Atwood machine, चलिए बताइए फटाफट कितना होगा, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। एटवुड मशीन पे सपोर्ट का फोर्स देखते हैं, तो ये है एटवुड मशीन, ये है उसका सपोर्ट, ये है टेंशन, ये है टेंशन। क्या बताया था सर ने, गुरुजी ने क्या बताया था बच्चों, गुरुजी ने बताया था कि पुली प्लस उस पर जो रोप है उसको सिस्टम में शामिल कर लो। अब ये रोप अपने दूसरे हिस्से पे जो फोर्स लगाता है उसी को तो टेंशन कहते हैं, यही तो गुरुजी ने पढ़ाया था। वही है, रिवीजन करके नहीं आओगे कुछ समझ में नहीं आएगा। कई लोग रिवीजन करके यहाँ नहीं आए हैं, बैठे बैठे मुस्कुरा रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। यह है सपोर्ट का फोर्स, ये है टेंशन, बाकी जो फोर्स लगेंगे उसको सपोर्ट का फोर्स बैलेंस करेगा। तो इस बार सपोर्ट का फोर्स किसके बराबर होगा बच्चों, टू टी। तो वैल्यू आएगी four M one M two upon M one plus M two into G. अरे वाह ध्रुव कुमार गोपे, शाबाश, ये लड़का तो होशियार है यार। हाँ, एक जनरल रिजल्ट डिराइव करने जा रहा हूँ और दैट जनरल रिजल्ट, अ, जो है ना वो बड़ा मायने रखता है। आप सबने, आप में से कई बच्चों ने जिन्होंने इलेवेंथ पढ़ रखा है, उन्होंने एक रिजल्ट पढ़ा होगा नेट पुलिंग फोर्स, इस, इस तरीके के क्वेश्चन को करने का, net pulling force upon total mass equals to acceleration या net tangential force upon total mass is acceleration. पढ़ा है क्या? यस या नो में आंसर दो, पढ़ा है क्या?
नेट टेंजेंशियल फोर्स वाला क्वेश्चन पढ़ा है? कोई बात नहीं, जिन्होंने पढ़ा है उन्होंने उसका प्रूफ नहीं पढ़ा होगा। तो मैं आज ना आपको पहले एक फॉर्मूला बताऊंगा, फिर आपको उसका प्रूफ भी दूंगा, ठीक है ना। क्या है प्रूफ तो बाद में दूंगा, पहले फॉर्मूला क्या है फॉर्मूला सुन लेते हैं, ठीक है। फॉर्मूला है, कब है वैलिड है, पहले तो ये लिख लेते हैं। If in a system, in a system of rope and masses attached to it, attached to it, magnitude of acceleration, magnitude of acceleration of each particle along the rope have same value, value, then that acceleration, that acceleration is given by, is given by, तो then that acceleration is given by A equals to, ध्यान से सुनिएगा, summation of all the forces along the string, along the string in one sense, in, in one sense of motion divided by total mass sigma M I. तो ये दिया जा सकता है। मैं इसका सोल्यूशन बताऊंगा, ठीक है, आपको ये मेथड का प्रूफ दूंगा, आप निश्चिंत रहिएगा। लेकिन पहले मेथड सीख लेते हैं, ठीक है बच्चों। मेथड क्या है, मान लीजिए एक हॉरिजॉन्टल प्लेन है, एक हॉरिजॉन्टल प्लेन है, मान लीजिए, थोड़ी देर के लिए मान लीजिए भाई, है ना, उसमें ये पार्टिकल है, एम वन है, ठीक है, एम वन एक फिक्स पुली से जा रहा है, फिर उसके बाद एक एम टू है, ये एम टू है, फिर इसके बाद फिर से एक ये फिक्स पुली है, फिर उससे बाद एक एम थ्री है, ठीक, ध्यान से सुनना, ठीक है, फिर इसके बाद एक फिक्स पुली है, फिर इसके बाद एक एम फोर है, ठीक। ये सब एक हॉरिजॉन्टल प्लेन पर सजाए गए हैं, ये सब फिक्स पुली हैं, ये सारी की सारी पुली जो दिख रही है ना, ये सब फिक्स है बच्चों, ठीक। अब ध्यान देना मैं क्या बताना चाहता हूँ। मान लीजिए इस पर फोर्स लग रहा है F one, external force other than, other than tension, ठीक है, इस पर लग रहा है इस डायरेक्शन में एफ टू, इस पर लग रहा है इस डायरेक्शन में F three, along the string बोल रहा हूँ, इस पर लग रहा है इस डायरेक्शन में एफ फोर। ध्यान दीजिएगा, तुम एक बात पहले एश्योर करो कि बच्चों अगर ये एक्स इधर जाएगा तो गारंटी है ये भी एक्स इधर जाएगा, क्योंकि स्ट्रिंग इनएक्सटेंसिबल होती है और जो पुली जितनी भी आपको दिख रही है ये सब फिक्स हैं नेचर में, पुली अपनी जगह से हिल नहीं सकती। तो अगर आप यहाँ से इसको एक्स खींचोगे तो ये भी एक्स आगे जाएगा, ये भी एक्स इधर जाएगा, ये एक्स ऊपर जाएगा, कन्फर्म है। Then acceleration will be given by, आप किसी भी एक डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लीजिए, मान लेते हैं ये वाला सेंस जो है पॉजिटिव है जो मैंने एरो से रिप्रेजेंट किया है, मान लेते हैं, ठीक है, ये वाला सेंस पॉजिटिव है। तो देखना जरा जरा इस पर वो फोर्स जो स्ट्रिंग के अलोंग लग रहा है उनका समेशन सेम सेंस में लेते हुए एफ वन इस डायरेक्शन में, अगर ये इस डायरेक्शन को पॉजिटिव माना है तो यहाँ पर ये, यहाँ पर ये, यहाँ पर ये पॉजिटिव होगा, ठीक है। अब आप देखते जाइए और फोर्स लिखते जाइए खटाखट फटाफट। एफ वन सेम डायरेक्शन में तो पॉजिटिव, एफ टू अपोजिट में तो निगेटिव, एफ थ्री सेम में है तो पॉजिटिव, एफ फोर अपोजिट में है तो negative, divided by total mass M one plus M two plus M three plus M four, ये आंसर है। ठीक बच्चों, तो मैंने ये चीज़ लिखवाई है आपको। इसका यूज़ देखें ज़रा, सर फोर्स बाय ग्रेविटी, बच्चा हॉरिजॉन्टल देखो, ये हॉरिजॉन्टल प्लेन पे है तो हॉरिजॉन्टल प्लेन पर रखा हुआ है ना, फोर्स बाय ग्रेविटी कहाँ से आएगा? ये जो प्लेन आपको दिख रहा है ना वो हॉरिजॉन्टल है, तो नॉर्मल से कैंसिल हो रहा होगा हर जगह, या ग्रेविटी फ्री स्पेस मान लो अगर आपको डाउट आ रहा है तो, ठीक है। हम्म, अब ज़रा ध्यान से सुनना बच्चों, ठीक, मैं इसका यूज़ करने जा रहा हूँ, जो क्वेश्चन अभी तक किए हैं उनमें इसका यूज़ करने जा रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए फिर से वही क्वेश्चन लेते हैं एटवुड मशीन वाला, सर एफ फोर पॉजिटिव क्यों नहीं होगा? देखिए जरा साहब, हमने क्या माना है, हमने ये माना है कि एक्सेलेरेशन का डायरेक्शन ये है, तो अगर ये ब्लॉक इधर जाएगा तो इसको भी इधर जाना पड़ेगा, इसको भी इधर जाना पड़ेगा, इसको भी इधर जाना पड़ेगा, यानी कि इन डायरेक्शन को, इन सेंसेस को पॉजिटिव लेना है। तो एफ वन इसी सेंस में है, एफ टू अपोजिट सेंस में है, ठीक, निगेटिव आ गया। फिर हमने इसको पॉजिटिव माना है, एफ थ्री इसी सेंस में है तो पॉजिटिव। फिर इसके बाद हमने इसको ऊपर जाने को पॉजिटिव माना है, लेकिन एफ फोर निगेटिव लग रहा है तो निगेटिव। अभी समझ में आया धैर्य भार्गव? ठीक है, हम आगे बढ़ते हैं। अब ज़रा ध्यान से सुनिए, हम एटवुड मशीन पर वापस जा रहे हैं बच्चों। अच्छा, इमेज गलत देख ली थी आपने, ठीक है। ये है वापस से एम वन और ये है वापस से एम टू।
ठीक है। अच्छा, ये जा रहा है, मान लेता हूँ ए एक्सेलरेशन से नीचे, अगर ये ए से नीचे जाएगा तो ये ए से ऊपर जाएगा। अच्छा, ग्रेविटेशनल फोर्स भी लगेगा, कितना लगेगा, वही तो एक्सटर्नल फोर्स है। क्या वो स्ट्रिंग के अलोंग है कि है? अब जरा वही वाला ऊपर वाला फॉर्मूला लगाइए, ए बराबर, जरा ये बताइए, मैंने इस डायरेक्शन को पॉजिटिव माना है, इसको पॉजिटिव माना है, तो अगर ये इधर जाएगा तो ये ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा? जाएगा। अब बताइए एम वन जी को पॉजिटिव लें कि निगेटिव लो, जल्दी बोलो। एम वन जी और ए सेम डायरेक्शन में तो पॉजिटिव, एम टू जी को बोलो negative, divided by total mass बोलो, जल्दी बोलो total mass M one plus M two. Check करो क्या यही आंसर आया था एडमुंड मशीन में, चेक करो फटाफट, जल्दी से चेक करो, यही आया था बच्चों, ठीक है। <clears throat> बढ़िया। हम्म, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, जल्दी जल्दी देखते जाओ फटाफट। अगला क्वेश्चन ये है, ये है रहा क्वेश्चन वही वाला जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था। क्या है क्वेश्चन, जरा ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन है ये कि ये है ब्लॉक एम एम वन मास का, ये है पुली, ये है एम टू, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर लग रहा है एम टू जी, क्या यहाँ पर अब मैं कह सकता हूँ कि M one G along the string लग रहा है? इधर एम वन जी इधर लगता है क्या भैया? एम वन जी तो नीचे लगेगा। क्या ये अलॉन्ग द स्ट्रिंग है? नहीं है, तो उसे देखने की ज़रूरत नहीं है। तो टोटल फोर्स अगर मैं बोलूँ अलॉन्ग द स्ट्रिंग तो एक ही है, और वो कितना है एम टू जी, और टोटल मास कितना है M one plus M two. ये आ गया एक्सेलरेशन, खत्म हो गया कि नहीं हुआ? ठीक है, चलिए अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूँ, जल्दी से उसका आंसर दीजिएगा। क्वेश्चन है बच्चों ये कि हम्म, क्वेश्चन ये है कि ये एक इंक्लाइन प्लेन है जो एंगल थीटा पर रखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर एक पुली लगी हुई है ऐसी, ठीक। यहाँ से स्ट्रिंग आ रही है, ये स्ट्रिंग आ रही है, ये एम वन बंधा हुआ है, देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं। ये एम टू बंधा हुआ है, ठीक है। Find acceleration of both block. चलिए बताइए इस नए वाले मेथड से देखते हैं कितने लोग कर पाते हैं। मान लीजिए कि इधर जा रहा है, फटाफट बताइए।
चलिए देखते हैं मुझसे होता है कि नहीं होता है। सबसे पहले पुलिंग फोर्स निकालते हैं, ठीक है। तो पुलिंग फोर्स कैसे निकाले जाएं, मैंने कहा ठीक है अभी देख लेते हैं। कौन से फोर्स देखते हैं, अलोंग द स्ट्रिंग वाले फोर्स। तो यहाँ अलोंग द स्ट्रिंग वाला फोर्स एक तो है एम टू जी, यहाँ एम वन जी तो इस डायरेक्शन में लग रहा है बच्चों, लग रहा है कि नहीं लग रहा है? तो हमें तो स्ट्रिंग के अलोंग वाला फोर्स चाहिए। ये एंगल थीटा, ये है M two G cos theta और ये है M two M one G, sorry M one G, M one G, M one G sine theta. तो <coughs> इसमें स्ट्रिंग के अलोंग कौन सा लग रहा है, M one G sine theta लग रहा है, यहाँ एम टू जी हमने इसी डायरेक्शन में मूव करता हुआ माना है, तो M one G sine theta ये ऊपर जाएगा, एम टू जी अपोजिट है, तो क्या लिखेंगे एक्सेलेरेशन की value M one G sine theta minus M two G divided by M one plus M two, ये आ गया आंसर, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन इस चीज़ पर बेस्ड पूछने जा रहा हूँ, उसका आंसर दीजिएगा आप लोग, ठीक। लास्ट क्वेश्चन जल्दी से नोट करें और मैं उम्मीद करता हूँ सभी लोग इसका आंसर सही निकालेंगे। इसके बाद फिर कोई क्वेश्चन नहीं दूंगा इस पर बेस्ड। सिंपल है क्वेश्चन, क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं है बच्चों, बस लेकिन ज़रूरी है देना, मेरा ऐसा मानना रहता है, तो मैं छोड़ता कुछ भी नहीं हूँ, चाहे आप टॉपर हों और चाहे ना हो, उससे मतलब मेरे को नहीं रहता। एम वन, एम टू और एम थ्री, मान लीजिए ये इधर जा रहा है, ये एंगल थीटा है, फाइंड एक्सेलरेशन, शुरू हो जाइए जल्दी से। ये फिक्स है, ये फिक्स है। अगर M two greater than M one है तो उल्टा हो जाएगा बेटा, एम टू अगर एम टू है ना, तो मान लेते हैं ये नीचे जा रहा है, मान के लेते हैं, मैंने बताया ये नीचे जा रहा है, तो ये ऊपर जाएगा और ये भी ऊपर जाएगा, ठीक है। स्ट्रिंग के अलोंग फोर्सेस निकाल लीजिए। ये वाला बच्चों एम वन जी होगा, स्ट्रिंग के अलोंग ही है। यहाँ पर हमको स्ट्रिंग के along M two G sine theta मिलेगा और यहाँ पर हमें स्ट्रिंग के अलोंग एम थ्री जी मिलेगा, ठीक है। अब ये ऊपर जा रहा है लेकिन फोर्स इधर है, ये नीचे आ रहा है, फोर्स इसी साइड है, तो ये positive M three G minus M two G sine theta minus M one G divided by M one plus M two plus M three is the answer. ये आंसर है, ठीक है बच्चों। अब कुछ चीज़ें मैं बताने जा रहा हूँ F B D of the pulley पर बेस्ड जो मेरी रह गई थी। F B D of the pulley पर बेस्ड कई बार क्वेश्चन, क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो डरावने होते हैं, लेकिन डरावने होते नहीं हैं, बस देखने में डरावने लगते हैं। वो F B D of the pulley पर बेस्ड होते हैं। एक बना के दिखा रहा हूँ आपको। अगर आप पुली की एफ बी डी बनाना जानते हैं तो बहुत बकवास क्वेश्चन होते हैं, लेकिन डराते बहुत हैं। क्वेश्चन क्या है गुरुजी, देखिए जरा क्वेश्चन क्या है। Problems based on एफबीडी ऑफ पुली। तो ये एक पुली, देखना, देखने में कितना डरावना होगा। ये एक पुली, फिर ये एक पुली, फिर ये एक पुली, ये भाई साहब कितनी सारी पुली, ये फिर ये, फिर एक ब्लॉक ये रहा एम नॉट, ठीक है। फिर इसका मास क्या हो ताकि system is in equilibrium, system is in equilibrium, equilibrium, system equilibrium में रहे, इसके लिए ये वाले का मास क्या होना चाहिए, आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अब देखने में तो ऐसा लग रहा है कि बहुत खतरनाक क्वेश्चन है, ऐसा फील आ रहा है, ठीक है। सही बताएँ तो दो कौड़ी का क्वेश्चन है, घटिया एकदम। थोड़ा सा सोचो, थोड़ा सा मैं सोचने का समय देता हूँ, एक मिनट, फिर मैं बताऊंगा। एफबीडी ऑफ पुली याद रखना, सपोर्ट वाली बात जो मैंने बताई थी, ठीक है। अगर आप पुली प्लस स्ट्रिंग को सिस्टम लेकर के एफबीडी बनाने की बात याद करोगे तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। इक्विलिब्रियम मीनिंग, इक्विलिब्रियम का मीनिंग होता है एक्सेलरेशन का ज़ीरो होना। इक्विलिब्रियम मतलब एक्सेलरेशन का बच्चा ज़ीरो होना, फिलहाल तो जिस ट्रांसलेशनल मोशन की मैं बात कर रहा हूँ। चलिए मैं करके देखूं, चलिए मैं देखता हूँ, ध्यान से सुनिएगा जरा सभी लोग। तो भैया ऐसा है, इसको करने का तरीका सुनिए सभी लोग। एक बात जान लीजिए, मान लीजिए ये एक पुली है, ठीक है, इसमें ये स्ट्रिंग गई है, इस साइड टेंशन टी, इस साइड टेंशन टी, तो इधर टी फोर्स, इधर टी फोर्स, तो बता सकते हैं ये फोर्स कितना होगा, टी डैश की वैल्यू टू टी होगी हमेशा। क्यों होगी? क्योंकि T dash minus two T, ये चल रही है या नहीं चल रही है इररिस्पेक्टिव ऑफ इस मास टाइम्स एक्सेलरेशन। पुली का मास मैंने क्या बोला था, जीरो, तो टी डैश इक्वल्स टू क्या आएगा हमेशा, बोलो टू टी आएगा कि नहीं आएगा? हमेशा टू टी आएगा टी डैश की वैल्यू। अरे बोलो ना यार, आएगी ना भाई, ठीक। चलो अब यहाँ पर आ जाओ, फटाफट आ देखते जाना। मान लेते हैं ये टेंशन टी है, ध्यान दीजिए ये टेंशन टी है, ये टेंशन टी, तो ये भी टी, ये भी टी, ये भी टी, ये भी टी, सहमत हो? ठीक। अच्छा ये बोलिए, ये, ये कितना, टू टी। अच्छा ये बोलिए कितना, टू टी। अरे बोलो ना यार, समझ में आया कि नहीं? ठीक है, बस अब क्वेश्चन खत्म होने वाला है, देखना मज़ा आएगा। एम नॉट में नीचे की ओर लग रहा है एम नॉट जी, ऊपर की ओर फोर्स बोलिए, सब मिला दो, टू टी और प्लस टी, थ्री टी आया। अरे बोलो ना बे, थ्री टी की वैल्यू कितनी आ गई, एम नॉट जी, खत्म क्वेश्चन। टी की value M naught G by three. चलिए इस मास को मान लेते हैं, इसका मास है एम डैश, मान लेते हैं एम डैश है, ठीक। तो इसके, इसका, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं एम डैश का। एम डैश का फ्री बॉडी डायग्राम क्या होगा, नीचे की ओर एम डैश जी। अच्छा ऊपर की ओर देखिए जरा, देखे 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 देखे, ऊपर की ओर क्या आएगा, टू टी आएगा, टू टी आएगा। तो क्या लिखें, two T minus M dash G बराबर ज़ीरो। तो एम डैश जी की वैल्यू, एम डैश की वैल्यू बोलिए टू टी अपॉन जी। जरा टी की वैल्यू आपने निकाली है बच्चा पार्टी, जरा ये उठा के रख दीजिए फटाफट यहाँ पर और देखिए तो सही क्या नज़ारा है। ये है M naught G by three, तो आंसर इज गुरुदेव, आंसर है M dash equals to two by three M naught, simple. ठीक, आ गया समझ में? देख लो, फिर मैं पूछूँगा तो फिर अगर समझ में आ गया तो हाँ बोलो, और अगर समझ में आ गया तो मैं पूछूँगा तुमसे, और होना चाहिए ये, ये मैं, मैं, मेरा मानना है। चलो अब मैं फिर पूछता हूँ तुम लोगों से, देखते कितने लोगों से होता है। एकदम दो कौड़ी का सवाल, सही जवाब तुम्हारा, बहुत अच्छा। चलो अगला क्वेश्चन देखो। अगला क्वेश्चन है कि ये एक जो है एम मास का एक ब्लॉक लटका हुआ है, ठीक है, यहाँ पर एक पुली है, यहाँ पर टू के जी का एक ब्लॉक है और एक तरफ थ्री के जी का ब्लॉक है, ठीक। Find value of, find value of M so that, so that it remains at rest, it remains at rest. चलिए देखते हैं साहब, देखो जरा ध्यान से सुनना, गलती क्या है। मैंने कहा है find value of M so that it remains at rest. ये रेस्ट पर है, ये पुली रेस्ट पर है, अब ये लोग रेस्ट पे क्यों रहेंगे ये बताओ जरा। एटवुड मशीन में बच्चा पार्टी, जब मैंने यहाँ एम वन और एम टू लगाए थे तो पुली रेस्ट पर थी, पुली का सेंटर रेस्ट पर था, क्या ये भी रेस्ट पर थे क्या? बोलिए बोलिए बोलिए। तो जरा समझ गए होंगे आप क्या गलती कर रहे हैं बच्चा पार्टी, तो उस गलती को दोहराएँ नहीं। चलिए शुरू करें, ठीक है। तो याद करिए, अगर ये रेस्ट पर है, देखिए ध्यान से, ये रेस्ट पर तो है, ये तो कंफर्म है बच्चा। अच्छा ये टी पता चल जाए तो काम बन जाएगा। अब याद करो गुरुजी ने कहा था ना, यहाँ टेंशन का फॉर्मूला याद रखना, कहा था ना। तो टी बराबर कितना आ गया, टू एम वन। तो ये टेंशन टी बच्चों, ये टेंशन टी। अच्छा तो ये वाली टू टी होगी कि नहीं होगी? अरे बोलो ना बे, ये टू टी होगी कि नहीं होगी? ठीक, तो जरा टी निकाल लेते हैं पहले तो। तो two M one two into three upon M one plus M two five into G, बोले तो टेन। ठीक है, कितना आया टी की वैल्यू, जरा जल्दी से बोलो। तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, और ये आ गया दो, बारह दूनी चौबीस, चौबीस न्यूटन आया कि नहीं आया टेंशन की वैल्यू?
हम्म ठीक है, टी आ गया चौबीस न्यूटन आ गया। अब यहाँ पर तो टू टी की वैल्यू कितनी हो गई, फोर्टी एट हो गई कि नहीं हो गई? अरे बोलो ना यार, तो ये फोर्टी एट न्यूटन। अब इसका एफ डी बनाओ, क्या अब तो दो कौड़ी का क्वेश्चन नहीं था ये यार, था तो आसान लेकिन तुम गलती कर गए और कुछ नहीं। तो टू टी बराबर एम जी, एम जी बोले तो टेन, टू टी की वैल्यू ट्वेंटी फोर बराबर एम इंटू टेन, अड़तालीस बटे दस मतलब फोर पॉइंट एट न्यूटन। आय हाय हाय, काफ़ी लोग फोर पॉइंट एट के जी भैया गलती हो गई, के जी फोर पॉइंट एट के जी ये आंसर है। हाँ कुछ आया आंसर, वाह। चलो अच्छा एक और क्वेश्चन हो जाए, देखते हैं कितना दम है आप लोग के अंदर। गलती से मिस्टेक हो गया भाई इनसे, चलिए अगर मिस्टेक हो गया गलती से तो अब ना हो, ठीक। एक क्वेश्चन और लीजिए धनाधन। क्वेश्चन वा ये है कि एक पुली है, ये दो केजी, ये वाली वन केजी, और यहाँ पर लग रहा है पचास न्यूटन का, तीस न्यूटन का फोर्स। नहीं यार तीस न्यूटन में मज़ा नहीं आएगा यार, तीस मजा नहीं, पचास न्यूटन का फोर्स लग रहा है इस पुली पर, ठीक है। तो आपको बताना है इसका एक्सेलरेशन क्या होगा, इसका एक्सेलरेशन क्या होगा, ये आपको बताना है। चलिए बताइए। आज मैं एस सी वी के होमवर्क दे रहा हूँ क्वेश्चन आपको, ठीक है, तो वो करके लाइए। तो क्वेश्चन है S C V exercise seventy, page number seventy nine पर है क्वेश्चन, पेज नंबर सेवेंटी नाइन पर है, आप करके लाइए वन टू ट्वेल्व, ठीक है। एंड फिर आगे के भी दे, देता हूँ मैं आपको, हम्म, ट्वेंटी नहीं, फिर आगे के हैं सिक्सटीन टू ट्वेंटी टू, ये कर लिए। S C V eleventh, eleventh की एस सी वी इलेवेंथ की, ठीक है ना। डी सी पी की दीजिए, डी सी पी क्या होती है बे, डी सी पी क्या होती है हाँ ना, आ, और वर्कड आउट एग्जाम्पल भी कर लीजिए, वर्कड आउट एग्जाम्पल कर लीजिए इसी, इसी चैप्टर के वन टू पाँच, एक से पाँच तक, ठीक है।
देखो भाई ये 50 न्यूटन तो ये 25 न्यूटन, ये भी 25 न्यूटन, तो टू के जी, टू के जी में नीचे आया 20 न्यूटन, ठीक है, ऊपर है 25, तो इक्वेशन क्या बनेगी, 25 माइनस 20 इक्वल्स टू टू ए, ये आ गया फाइव बाई टू, मतलब two point five metre पर सेकेंड स्क्वायर, ये एक्सेलेरेशन आ गया इसका। इसका एक्सेलेरेशन ऊपर की ओर 25 और नीचे की ओर 10, ठीक है, मास है 1, तो इक्वेशन कितनी होगी, twenty five minus twenty five minus ten equals to one into A, A की वैल्यू बोलो भाई 15। अरे भाई साहब इसका एक्सेलेरेशन तो खतरनाक है यार, उसका तो उतना ज़्यादा नहीं था, ये तो बिल्कुल हाहाकार मचा देगा। हम्म, दोनों का एक्सेलेरेशन अलग-अलग कैसे होगा? हाँ, क्योंकि ये पुली रेस्ट पर नहीं है बेटा। अगर ये पुली रेस्ट पर होती तो ये एक्स जाता और ये एक्स नीचे आता। ये पुली रेस्ट पर नहीं है बच्चा, ये पुली रेस्ट पर नहीं है, इसलिए है ना, इसलिए हम इसका आंसर नहीं दे पाएँगे, ठीक है। पुली रेस्ट पर इसलिए हम सेम नहीं कह सकते। एस सी वी के एक क्वेश्चन में डाउट है, वही एक क्वेश्चन तो आएगा बेटा एग्जाम में जिसमें डाउट है। <laughs> ठीक है ना। चलिए हम आगे बढ़ते हैं और मैं आपको एक और बात बताता हूँ, एक नोट कर लीजिए, आपके काम की चीज़ है। एक बच्चे ने बोल भी दिया था तो मुझे याद आ भी गया, तो आप सभी लोग नोट कर लीजिए। आज के बाद कभी भी, कभी भी यहाँ पर एम वन और एम टू अगर बंधा हुआ है, ठीक है, तो आप इसको to calculate tension, to calculate tension in this replace कर सकते हैं, रिप्लेस कर सकते हैं एक मास से, replace with mass m equals to four M one M two upon M one plus M two, इससे आप रिप्लेस कर सकते हैं। मतलब टेंशन निकालने के लिए आप इधर एम ले लीजिए, इस साइड एम ले लीजिए और इस साइड एम नॉट ले लीजिए, एम नॉट, एम नॉट बोले तो ये वाला। और अब आप यहाँ का एक्सेलरेशन भी निकाल सकते हैं और टेंशन की वैल्यू भी निकाल सकते हैं, दोनों आएँगी और सही आएँगी। क्यों आएँगी चलिए आप मुझे बताइएगा नेक्स्ट क्लास में, ये भी नेक्स्ट क्लास होमवर्क है, नेक्स्ट क्लास में डिस्कस होगा ये। तो ये है नेक्स्ट क्लास। तो थर्सडे को मेरी क्लास नहीं होगी, थर्सडे को मैं बोलूँगा पुनीत सर से क्लास लेने को, वो ले लेंगे, है ना, वो अपने अपने चैप्टर को आगे करते जाएँगे, ठीक है। चलें भाई बच्चों आगे, आज की क्लास बंद करता हूँ। तो मज़ा आया आप लोग के साथ, टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए जोश के साथ, धनाधन करेंगे आगे पढ़ाई।